Guys, big breaking news आ रही है, Twitter hackers को अरेस्ट कर लिया गया है। फ्रेंड्स, मैंने अपनी इस न्यूज़ में कवर किया था कि जुलाई 15 को high profile Twitter accounts hack हो गए थे, जिसमें इंक्लूडेड थे Microsoft founder Bill Gates, Amazon founder Jeff Bezos, SpaceX founder Elon Musk, famous rapper Kanye West. ऐसे 130 Twitter अकाउंट्स हैक हो गए थे गाइज। एंड येस्टरडे फाइनली उन हैकर्स को अरेस्ट कर लिया गया है। एंड गाइज, आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, इस पूरे Twitter अकाउंट को हैक करने वाला मास्टरमाइंड है एक 17 साल का लड़का, just a 17 year old boy, जो सिर्फ हाई स्कूल पास आउट है। इस पूरी हैकिंग में 3 पर्सन इन्वॉल्व थे। इनमें से 17 ईयर ओल्ड मास्टरमाइंड का नाम है Graham Ivan Clark, जिन्हें कल टेम्पा फ्लोरिडा से अरेस्ट कर लिया गया। सेकंड हैकर हैं 19 साल के Nathan Shepherd. And finally third hacker जो 22 साल के हैं नोमा फजैली, ओरलैंडो से। गाइस, इन तीनों हैकर्स को यूएस अटॉर्नी कैलिफोर्निया कोर्ट में पेश किया गया। 17 ईयर ओल्ड Graham Clark पे चार्जेस लगे हैं money laundering over internet and उन्हें जुवेनल कस्टडी में भेज दिया गया है। सेकंड हैकर नेसन शेफर्ड को wire fraud and money laundering sections के तहत 45 इयर्स की इम्प्रिजनमेंट डिक्लेयर करी है। And finally third hacker 22 year old Numa Fazeli को 5 इयर्स की इम्प्रिजनमेंट। गाइज, इस पूरे Twitter बिटकॉइन स्कैम में 400 बार मनी ट्रांसफ़र हुआ था एंड मोर देन $1000 हैकर्स के अकाउंट में आए थे। वन मोर थिंग गाइज, ये पूरा Twitter हैक प्लान मई में स्टार्ट हुआ था एंड मई से लेके जुलाई तक पूरा हैक प्रोसेस चलता रहा। एंड इस 17 साल के लड़के ने Twitter के एक एम्प्लॉय के Twitter इंटरनल मैसेजिंग सिस्टम, जिसे स्लैक मैसेजेस कहते हैं, उसे हैक कर लिया था, जिसके थ्रू वो top level politicians, musicians and celebrities के अकाउंट्स तक पहुंच गया। So that's all for my Twitter hack edition. And आज की यूट्यूब न्यूज़ के लिए wait till evening guys. Thank you.